Hello everyone, welcome back to Asbiology. आज के इस वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं जो मॉपअप राउंड है उसके लिए जो सीटें खाली बची हुई है, तो इस जगह पर आपके लिए सीटें खाली बची हुई है। तो जिस भी स्टूडेंट्स को एमबीबीएस या बीडीएस में एडमिशन लेना है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताऊंगा कि कहां पर सीटें खाली हैं और कब यहां पर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है और कब आपको अप्लाई करना है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, वीडियो को लाइक जरूर कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को फ़ायदा हो सके शेयर करते हुए। और अब बात करते हैं कि कौन से स्टूडेंट्स को यहाँ पर अप्लाई करना चाहिए और कितनी कट ऑफ यहाँ पर रह सकती है और कितनी सीटें यहाँ पर खाली है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जैसे कि आप सभी लोग जानते हो कि ऑल इंडिया कोटे का मॉपअप राउंड कंप्लीट हो चुका है, तो वहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन अब नहीं करवा सकते। तो अब स्टेट का मॉपअप राउंड स्टार्ट होगा, तो जिस भी स्टेट में सीटें खाली हैं वहाँ पर आप अप्लाई कर दो तो आपको एमबीबीएस सीटें यहाँ पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर एमबीबीएस की 84 सीट खाली है, जैसे कि आप आर्टिकल में ऊपर देख रहे हो, और बीडीएस की 115 सीटें खाली है। इसमें अगर बात करें एमबीबीएस में तो स्टेट कोटे की 16 सीटें खाली है और ऑल इंडिया कोटे की जो मैनेजमेंट कोटा है उसमें 68 सीटें यहाँ पर खाली पड़ी हुई हैं अभी भी एमबीबीएस कोटे की, ये जो मॉपअप राउंड के लिए अवेलेबल है। बीडीएस की बात करें तो स्टेट कोटे की 52 सीटें बची हुई है और ऑल इंडिया कोटे की मैनेजमेंट कोटे की 63 सीटें जो है अभी अवेलेबल है। तो यहाँ से आपको बता देता हूँ मैं कि कहाँ की मैं बात कर रहा हूँ। तो उत्तराखंड के अंदर, उत्तराखंड स्टेट है तो वहाँ की मैं यहाँ बात कर रहा हूँ, वहाँ पर ये सीटें खाली बची हुई है मॉपअप राउंड की, राउंड सेकंड के बाद। तो यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन है इसका शेड्यूल मैं आपको बता देता हूँ कि आज 10 दिसंबर को लास्ट डेट है, शाम 4 बजे तक आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो। अगर जिस जो भी स्टूडेंट्स आज रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाया तो यहाँ पर इसका रजिस्ट्रेशन बंद हो जाएगा और आप स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर भी यहाँ पर पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर सीटें खाली रहेंगी ज़रूर स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए भी। तो ये सबसे बड़ी खुशखबरी वाली बात थी। तो गुरुवार से यानी कि 8 दिसंबर से यहाँ पर स्टार्ट हुए थे रजिस्ट्रेशन। इसका सीट अलॉटमेंट 12 दिसंबर को रात 8 बजे के बाद रिलीज होगा और एडमिशन आपको 18 दिसंबर के बाद यहाँ पर करना होगा। तो इस ये शेड्यूल जो है, जो एच एन बी जो मेडिकल यूनिवर्सिटी की ओर से यहाँ पर मॉपअप राउंड और स्ट्रे वैकेंसी राउंड का शेड्यूल यहाँ पर रिलीज कर दिया गया है। शेड्यूल मैंने ऑलरेडी पहले के वीडियो में बताया हुआ है, तो आप वहाँ से अगर किसी ने नहीं देखा है तो देख सकता है। तो अब बात ये आती है कि यहाँ पर अप्लाई कौन कर सकता है। तो यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि ये काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन रहता है इस चीज़ में। तो देखो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फीस लगेगी या फिर नहीं लगेगी, दोबारा जमा करवानी पड़ेगी, इसके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ। देखो जिन भी स्टूडेंट्स को सेकेंड राउंड में सीट मिल गई थी बट उन्होंने सीट वहाँ पर ज्वाइन नहीं की, सीट ज़रूर उनको अलॉट हुआ बट सीट उन्होंने ज्वाइन नहीं की, तो उनको अब दोबारा से सीट के लिए जो काउंसलिंग वो करेंगे मॉपअप राउंड में, उसके लिए उनको पे करना पड़ेगा। 4000 रुपीज़ उनको पे करना पड़ेगा काउंसलिंग करते टाइम। और अगर जिन स्टूडेंट्स को सेकंड राउंड के अंदर भी सीट नहीं मिली तो उनका कोई चार्जेस नहीं लगेगा, वो डायरेक्ट अपनी चॉइस फिलिंग कर सकता है। तो क्लियर हो गया कि किसको पे करना है और किसको नहीं करना है। शेड्यूल मैंने आपको बता ही दिया है। और अब बात करते हैं कौन-कौन से मेडिकल कॉलेज में सीट खाली बची हुई है। तो एमबीबीएस की बात करें तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जो S G R R medical college है उसमें 19 एम बी बी एस सीटें अभी खाली बची हुई है मॉपअप राउंड के लिए। Himalayan institute of medical sciences के अंदर 12 सीटें पड़ी हुई है। गौतम बुद्ध चिकित्सा एंड यूनिवर्सिटीज़ में 37 एम बी बी एस की सीटें यहाँ पर वैकेंट बची हुई है मॉपअप राउंड के लिए, सेकेंड राउंड के बाद ज्वाइन होने के बाद। अब बची है बी डी एस की, तो सीमा डेंटल कॉलेज के अंदर 25 सीटें बची हुई है। उत्तरांचल जो डेंटल कॉलेज है उसमें 38 सीटें अभी भी खाली बची हुई है। तो ये सारी डिटेल थी वहाँ पर कि उत्तराखंड स्टेट के अंदर मॉपअप राउंड के लिए आपको सारी चीज़ें मैंने आपको क्लियर कर दी है कि कितनी सीटें बची हुई है, कितनी एम बी बी एस की है, कितनी बी डी एस की है और कौन स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकता है और कौन नहीं कर सकता, किसको फीस ज़्यादा सॉरी देनी होगी ये काउंसलिंग के लिए और किसको नहीं देनी होगी। तो आई होप आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। तो अगर आपको एडमिशन चाहिए एम बी बी एस में तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो, ये चांस है, आखिरी मौका है। अगर यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन नहीं करते हो आज 10 तारीख तक, आज ही शाम को 4 बजे तक, उसके बाद आपका ये चांस तो चला जाएगा। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करना और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास कर देना ताकि फ़ायदा हो सके किसी स्टूडेंट्स का। तो मिलते हैं किसी ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट के साथ। जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी हम आपके लिए वीडियो जरूर लेके आएंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मिलते हैं, जय हिंद।